सभी मित्रों को नमस्कार। बक्सर जिले के कोरोना अपडेट के साथ एक बार फिर से मैं मनोज कुमार आप सभी लोगों के समक्ष उपस्थित हूं। जैसा कि हम सभी लोग जानते थे कि हमारे यहाँ कुल मिलाकर छप्पन केसेज आए थे जो कि नया भोजपुर के थे। उन छप्पन में से छप्पन पेशेंट्स ने रिकवरी कर ली और हम खुशी मनाने लगे। लेकिन अभी एक नया दौर चल रहा है और इस नए दौर में क्या हो रहा है, जितने भी बिहार के प्रवासी मजदूर हैं जो अलग-अलग राज्यों में जाकर बहुत वर्षों से कार्य कर रहे हैं, अब उनका पलायन शुरू हो गया और पलायन इतनी बड़ी संख्या में है कि हम अनुमान नहीं लगा सकते कि सारे अगर मजदूर एक बार में अगर हमारे राज्य में आ जाते हैं तो कितने बदतर हालात हो सकते हैं। अब ये जो प्रवासी मजदूर आ रहे हैं, आप लोगों को पता होगा, प्रखंड स्तर पर कई क्वारंटीन सेंटर बनाए गए हैं और ये जो प्रवासी मजदूर वहां से आते हैं इनको 21 दिनों तक इनके परिवार से अलग, इनके गांव से अलग रखा जाता है। इनकी सैंपल टेस्ट की जाती है। अधिकतर लोग नेगेटिव पाए जाते हैं, लेकिन कुछ लोग पॉजिटिव पाए जाते हैं। पहले से तीन पॉजिटिव निकले थे नवानगर क्वारंटीन सेंटर के। अभी एक और क्वारंटीन सेंटर पर ब्रहमपुर प्रखंड के तीन पुरुषों को पॉजिटिव पाया गया है। हालांकि जिला प्रशासन ने ब्रहमपुर प्रखंड के किन गांवों के लोग हैं उनके गांव के नाम स्पष्ट नहीं किए गए हैं, न ही क्वारंटीन सेंटर का नाम बताया गया है कि कहां के क्वारंटीन सेंटर पर ये तीनों लोग पॉजिटिव पाए गए हैं। लेकिन जिला प्रशासन ने इतनी सूचना दी है कि इनमें से दो ऐसे पुरुष हैं जो Delhi से लौट कर आए हैं, एक ऐसा है जो Mumbai से लौट कर आए हैं। ये तीनों लोग पुरुष हैं और तीनों पॉजिटिव पाए गए हैं। तीनों को अब इलाज के लिए भेजा जाएगा। लेकिन जिला प्रशासन ने यह भी नहीं स्पष्ट किया है कि ये तीनों लोग जो Delhi और Mumbai से आए हैं ये डायरेक्ट क्वारंटीन सेंटर पर गए हैं या फिर अपने घर भी गए हैं या फिर अपने गांव भी गए हैं, इसकी सूचना नहीं है। लेकिन उम्मीद ये की जा सकती है कि प्रशासन ने घर पर नहीं जाने दिया होगा और डायरेक्ट क्वारंटीन सेंटर पर रख लिया होगा। इसलिए ब्रहमपुर प्रखंड के लोगों को ज़्यादा चिंतित होने की आवश्यकता नहीं है। अभी चंद ही दिन हुए हैं प्रवासी मजदूरों के आने के सिलसिले का, और आपने देखा कि हमारे ज़िले में छः लोग पॉजिटिव पाए गए हैं। इसी प्रकार बिहार के अन्य ज़िलों में भी पॉजिटिव पाए जा रहे हैं। यानी कि अब बाहर से आने वाले लोगों का ज़्यादा पॉजिटिव पाया जाना है। अब हमारे यहाँ जो लोग थे लगभग लगभग उनका पॉजिटिव निकलना बंद हो चुका है। लेकिन अभी तो शुरुआत है, अभी बहुत सारे लोग आने वाले हैं। कुछ लोग सरकारी आंकड़ों के हिसाब से आएंगे, सरकारी वाहनों के माध्यम से आएंगे और कुछ लोग चोरी चुपके भी आ सकते हैं। अब यहाँ पर उनकी जिम्मेदारी जो आ रहे हैं उनको तुरंत अपने अपने आप उन्हें प्रशासन के पास जाना चाहिए और उनको खुद के लिए, खुद को क्वारंटीन के लिए सुपुर्द कर देना चाहिए। लेकिन हमारे यहाँ पर स्थिति कुछ खराब है बिहार में। बिहार में ऐसे लोग जिनकी अच्छी पैरवी है, जिनका सोर्स अच्छा है, जिनकी अप्रोच अच्छी है, वो सोचते हैं मैं इतने पहुंच वाला आदमी हूं तो मैं क्वारंटीन क्यों जाऊंगा। अब वो अपने आप को क्वारंटीन जाने से तो बचा सकते हैं, लेकिन क्या वो उनके सोर्स, उनके पैरवी, उनके अप्रोच उनको कोरोना से भी बचा सकती है क्या? ये सोचने वाली बात है। आप ऐसा कतई ना करें, आप अपने सोर्स और पैरवी का गलत इस्तेमाल ना करें, नहीं तो कोरोना आप तक पहुंचेगा और आपके परिवार के साथ आपके पूरे गांव वालों को संक्रमित करेगा। आप कितने भी बड़े अप्रोच वाले हैं, आप क्वारंटीन सेंटर पर जरूर जाएं। कई जगहों से ऐसी खबरें भी आ रही है कि प्रशासन के लोग तीन या चार दिनों में ही क्वारंटीन सेंटर से उनको विदा कर दे रहे हैं। डुमरांव से भी कई लोगों का ऐसा कहना है। जिला प्रशासन इस तरफ भी ध्यान देगी। कई जगहों के क्वारंटीन सेंटर से ये भी खबरें आ रही है कि क्वारंटीन सेंटर पर रह रहे लोग आराम से बाहर निकल रहे हैं, लोगों से मिलजुल रहे हैं। इसके प्रति प्रशासन को और गंभीरता से पेश आना होगा ताकि कोई भी संक्रमित व्यक्ति दूसरे को संक्रमित न कर सके। जितने भी प्रखंड स्तर पर गांव वाले लोग हैं, आप सबकी ये जिम्मेदारी बनती है कि अब आप देख लें कि बाहर से आने वाले लोग कितना ज़्यादा संक्रमण के शिकार हो सकते हैं, क्योंकि एक ही गाड़ी में वो बहुत ज़्यादा टचिंग पोजीशन में आते हैं। भीड़ भाड़ ट्रक में कई लोग एक ही साथ बैठे होते हैं, तो इसमें संक्रमण की आशंका अधिक है। अतः आप किसी को भी अपने मोहल्ले में, अपने गांव में नहीं आने दें। कई जगहों पर जो बाहुबली और दबंग टाइप के लोग हैं वो भी आके रह रहे हैं और कोई डर के मारे उनकी सूचना प्रशासन को नहीं दे रहा। आप घबराए नहीं, आप डरे अच्छी बात है, क्योंकि झगड़ा हो सकता है अगर आपने किसी के बारे में खबर दी, लेकिन आप जिला प्रशासन को किसी नंबर पर सूचित कीजिए, आपके नंबर को गोपनीय रखेगा प्रशासन, किसी को नहीं बताएगा और आपके मोहल्ले और गली में कोई भी अगर होगा तो उस तक पहुंचकर उसको क्वारंटीन किया जाएगा। क्योंकि अभी अगर बाहुबली और दबंग से आप डरते हैं तो कोरोना से बड़ा बाहुबली और दबंग और कौन हो सकता है, ये आपकी जान तक ले, ले सकता है। अतः हम सभी अपनी भूमिका का निर्वहन करें और जितने भी लोग बाहर से आ रहे हैं उनकी सूचना जिला प्रशासन तक अवश्य पहुंचाएं। हम लड़ेंगे और जीतेंगे। नमस्कार।